नमस्कार दोस्तों, यूएस लीगल में आपका स्वागत। और आज हम बात करेंगे डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख गुरमीत राम रहीम। और आज हम जिस मुद्दे की बात करेंगे, जिस चीज़ की बात करेंगे, वो एक कानून से संबंधित है और उसमें कानून की क्या धाराएँ हैं और किस वजह से डेरा सच्चा के प्रमुख गुरमीत राम रहीम को क्यों आजीवन कारावास दिया गया और उसके साथ साथ उनके साथ संलिप्त पाँच व्यक्तियों को भी आजीवन कारावास दिया गया। और डेरा के प्रबंधक और डेरा सच्चा के मैनेजर रंजीत सिंह की हत्या होने के उपरांत और उसके बाद इस केस को सीबीआई को दिया गया और पंचकूला की अदालत ने, सीबीआई की अदालत ने वहाँ पर 8 अक्टूबर को सुनील गर्ग गर्ग के द्वारा इसमें डिसीजन को सुनवाया गया और IPC की सेक्शन जो इसमें लगे, वो लगे IPC के सेक्शन 302 हत्या का मुकाबला और हत्या हत्या होना और 120 भी आपराधिक षड्यंत्र होना। ये IPC की धारा इस केस में इन्वॉल्व थी और उसके तहत डेरा के प्रमुख राम रहीम गुरमीत को आजीवन कारावास की सजा दिलवाई गई। और जो डेरा के प्रमुख थे, उन्हें पहले भी रेप के केस में उनके ऊपर केस चल रहा था और उस वजह से उन्हें आजीवन कारावास उस रेप के केस में भी मिली हुई है। और जो इसमें जो राम जो राम रहीम के मैनेजर थे रंजीत सिंह, उनकी हत्या 2002 में हो गई थी और उनकी हत्या होने के पीछे जो डेरा के प्रमुख थे राम रहीम को कहा गया और राम रहीम के ऊपर संदेह था कि उनके द्वारा इनकी हत्या करवाई गई और इस वजह से उन्हें उन्हें आजीवन कारावास दिया गया। और जो ये रंजीत सिंह हत्या का केस है, इसमें लगभग 19 साल का वक्त लगा और 19 साल के वक्त लगने के साथ साथ इसमें आजीवन कारावास और उनके साथ पाँच और व्यक्ति है डेरा सच्चा के प्रमुख के साथ, जिन्हें आजीवन कारावास कारावास की सजा दी गई। और इसमें जो प्रमुख रहे, जो जो इसमें और व्यक्ति रहे, मामले में जिन अन्य दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई, उनमें अवतार, कृष्ण, जसवीर और सबदिल सिंह है और एक आरोपी इंदर सैन की दो दो हजार दो हजार बीस में मृत्यु हो गई थी। और रंजीत की हत्या करवाने, रंजीत डेरा के प्रबंधक थे और उसके साथ साथ उनकी हत्या इसलिए करवाई गई कि डेरे के अंदर कुछ राम रहीम के द्वारा कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट के वर्क करवाए जा रहे थे और साथ साथ वहाँ पर अनुयायी महिलाओं के साथ कुछ रेप के क्रियाकलाप किए जा रहे थे और उसके साथ साथ इन बातों का पता होने के साथ साथ रंजीत सिंह की हत्या की गई और क्योंकि उनके पास इसके बारे में कुछ तथ्य थे, कुछ सबूत थे, कुछ और डेरा के प्रबंधक को लगा कि रंजीत सिंह के पास कुछ तथ्य है, कुछ एविडेंस है, इसलिए उसके द्वारा कुछ षड्यंत्र रचाया गया और षड्यंत्र रचाए के, रचाए जाने के साथ साथ उसकी हत्या की गई और हत्या के बाद इसमें आपराधिक षड्यंत्र होने के साथ साथ IPC की धाराओं को भी इन्वॉल्व किया गया। जिस दिन राम रहीम का केस को कोर्ट के द्वारा सुनवाया गया, उस दिन वहाँ पर पंचकुला, जहाँ पर इस केस की पैरवी हुई सीबीआई कोर्ट में, वहाँ पर सुरक्षा बलों की तैनाती थी और उसके साथ साथ पुलिस फोर्स की भी गार्दे चारों तरफ़ लगी हुई थी, जहाँ पर ये सीबीआई कोर्ट के द्वारा इस इस ऑर्डर को सुनवाया गया। राम रहीम डेरा के प्रमुख थे, वो पहले भी एक केस में आजीवन कारावास कारावास में थे और कारावास।
में है और क्योंकि उनको आजीवन कारावास इसलिए हुआ था कि वो रेप के केस में उनको आजीवन कारावास हुआ था। और उसके बाद रंजीत रंजीत सिंह जो ये मृत्यु का केस हुआ, इसमें भी उनको आजीवन कारावास के साथ साथ उनके साथ चार और व्यक्ति है जिन्हें आजीवन कारावास की सजा हुई। आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें इस वीडियो को।